जो आप देख सकते हैं कि मेरा पीछे पूरे बराक घाटी, अर्थात बराक घाटी बोलने से कछार, करीमगंज एंड हैलाकंदी, ये तीन जिले जो हैं, ये तीनों जिले के जितने भी बड़े-बड़े लीडर हैं वो लोग आज इकट्ठा हुए हैं। किस लिए इकट्ठा हुए हैं ये बात भी हम बताएंगे। उसका पहले हम दिखाना चाहते हैं कि ऑल असम रविदास सम्मेलन किया जा रहा है। ये रविदास सम्मेलन इसलिए किया जा रहा है क्योंकि उन लोगों का कहना है कि काफ़ी साल से वो लोग पिछड़े हुए हैं, उनका समाज जो है पिछड़े हुए हैं, इसी का चलते इकट्ठा हो रहे हैं। आने वाले दिनों में अपना समाज को आगे बढ़ाने के लिए कि मौलिक अधिकार जो है उनको नहीं मिल रहा है, इसी के बदौलत वो लोग आज इकट्ठा हो रहे हैं सिलचर की काशीपुर इलाके की मैदान बिल इलाके में। ये मैदान बिल इलाके में वो लोग इकट्ठा हो रहे हैं। कछार, करीमगंज एंड हैलाकंदी जिला का जितना भी क्रीम प्रोडक्ट है वो लोग यहाँ आज आए हैं, आम जनता के साथ बात कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं। आइए बात करते हैं केदारनाथ रविदास से, जो इस संस्था का प्रेसिडेंट है। आइए बात करते हैं क्या कहने चाह रहे हैं, क्यों ये सभा हो रहा है, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम लोग देखे हैं कि ऑल असम रविदास सम्मेलन जो है, ये सम्मेलन का बारे में क्या कहते हैं दादा? आज आप
देखिए, ये सम्मेलन का आज का जो उद्देश्य था, आज के उद्देश्य हुआ कि हमारे कछार जिला के जितने चौधरी महंत है, जो समाज सेवक के रूप में है, हमारे समाज को सही दिशा दिखाने वाले, गांव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, ये लोग सभी को सम्मानित करने के लिए, संबोधन संवर्धना के लिए आज एक सभा बुलाए थे। क्योंकि ये लोग का कठोर परिश्रम के जरिए से आज हमारी समाज एकत्रीकरण में आए हैं, एकजुट हुए हैं, तो इनको हमें सम्मानित करना चाहिए। इसलिए आज ये सभा हम बुलाए हैं संवर्धना देने के लिए इन लोग का।
युवा पीढ़ी है, तो आज जो ये सभा हो रहा है, इस सभा के चलते आप लोग इकट्ठा हो रहे हैं, तो क्या डिमांड है, क्या सोचते हैं?
देखिए, हम लोगों का जितना लड़का लोग है सभी पढ़ाई करते हैं। पढ़ाई वढ़ाई करके वो लोग चला जाते हैं बेंगलोर में नौकरी करने के लिए और कोई और कहाँ बॉम्बे में चल जाते हैं। लेकिन इधर सिलचर का कोई फैसिलिटी नहीं है। मोदी जी बोले सबका साथ सबका विकास, लेकिन हम लोग का रविदास का कोई विकास ही नहीं हो रहा है। हम लोग विकास के मोदी जी के बोलना चाहते हैं, हम लोग रविदास का विकास कीजिए।
युवाओं जो है, युवाओं को भी विकास चाहिए, इसी मुद्दे पर वो लोग इकट्ठा हो रहे हैं आने वाले चुनाव में। आइए बुजुर्ग क्या कहते हैं, यहाँ काफ़ी बुजुर्ग बैठे हुए हैं, हम हम जाते हैं, देखते हैं वो बुजुर्ग जो हैं वो क्या कहते हैं।
<clears throat> बोलिए।
काका, आज आप लोग मीटिंग में आए हैं, बैठे हैं, तो आप लोग का डिमांड क्या है?
हाँ,
और आने
हमारा डिमांड यही है, यदि हम लोग कछार में हजारों हजारों घर रविदास संप्रदाय है तो हम लोग एकजुट के चले, और यदि ऊपर लेवल से कोई हमनी का अधिकार मिले तो हम लोग के आगे बाल बच्चा नाती पोता के हम लोग बढ़ा सकते हैं।
तो आपने देखा कि अपना हक मांगने के लिए या छीनने के लिए चाहे कोई भी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे कोई भी पार्टी हो, पार्टी मैटर नहीं कर रहा है, मैटर ये कर रहा है अपना समाज को कैसे आगे बढ़ाया जाए। ये सोच को लेकर वो लोग अब इकट्ठा हो रहे हैं, क्योंकि आने वाले जनरेशन के पास उन लोगों का जवाब देना पड़ता है। तो ये मुद्दा लेके वो लोग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। अब देखा जाएगा, चुनाव का समय ही बता पाएंगे आने वाले भविष्य क्या होता है। सिलचर से दिलीप कुमार सिंह, आज तक।